जब एक ड्यूटी बाउंड पुलिस ऑफिसर को खुद के लिए स्टैंड लेते हुए ये कहना पड़े, चिल्लाकर ये बताना पड़े कि सिर्फ इसलिए कि मैंने पगड़ी पहनी हुई है आप मुझे खालिस्तानी कहेंगे, तो हम सब लोगों को शर्म से डूब जाना चाहिए कि हमारे देश में आखिर इस तरह की एक नफरत और जहर की राजनीति फैला दी गई है कि इतना आम हो गया है कि सामने वाले के कपड़े, उसकी पगड़ी देखकर आप उसका धर्म देखते हुए उसके ऊपर इस तरह के स्लर्स करें, उसको इस तरह के नामों से संबोधित करना शुरू कर दें। बहुत आम हो गया है, कितना नॉर्मलाइज हो गया है। किसी के कपड़ों से पहचान लीजिए से जो शुरू हुआ था पगड़ी से पहचानने पर आ गया है। और ये करने वाले और कोई नहीं थे, पश्चिम बंगाल में बीजेपी के नेता। और बीजेपी के जिस नेता का नाम पश्चिम बंगाल की पुलिस ने लिया है कि उन्होंने हमारे इस ऑफिसर का अपमान किया है और हम उनके खिलाफ अब कार्रवाई करेंगे, वो और कोई नहीं बल्कि पश्चिम बंगाल में बीजेपी के विपक्ष के नेता Suvendu Adhikari हैं।
ਅ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਤਰਾਜ਼ਯੋਗ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਹੋ ਕੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, I think ਉਹ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਬਜੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਸ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਮਐਲਏ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ?
ਹੂੰ ਹੂੰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਮਐਲਏ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਮਿਸਟਰ Suvendu Adhikari ਨੇ ਖੁਦ ਇਹ ਵਰਡਸ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਮਐਲਏ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਮਿਸਟਰ Suvendu Adhikari ਨੇ ਖੁਦ ਇਹ ਵਰਡਸ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ।
ਅੱਛਾ, ਉਹਨਾਂ ਖੁਦ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ
He has himself, yes, he has himself said these words. ਔਰ ਉਹਦੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਭੇਜ ਸਕਦਾ।
ਜੀ।
आखिर क्या हुआ, पूरा क्या गहमा गहमी का माहौल हुआ और जब इस पुलिस ऑफिसर को खड़े होकर ये कहना पड़ा कि ये नहीं बर्दाश्त किया जाएगा, he took a stand for himself.
You're saying I'm a Khalistani? I will, I, I will take action on this.
ये तब हुआ जब बीजेपी की तरफ से Suvendu Adhikari लीड कर रहे थे, बीजेपी के मेंबर्स वहां पर पहुंच गए नॉर्थ 24 परगना में के, अ, sandeshkhali डिस्ट्रिक्ट में, जहां पर ये खबर आप कई दिन से देख रहे हैं। और ये आरोप है कि tmc के कुछ नेताओं ने, उनके ऊपर आरोप है कि महिलाओं को सेक्सुअली असॉल्ट किया। इसके ऊपर जांच चल रही है, इसके ऊपर कार्रवाई की बात कही जा रही है। वहीं पर जब Suvendu Adhikari की लीडरशिप में वहां पर बीजेपी के ये नेता वहां पर पहुंचे और उसके ऊपर पुलिस के ऊपर दबाव बना रहे थे कार्रवाई करने के लिए, कार्रवाई के लिए दबाव बनाते हुए वो इन पुलिस ऑफिसर को खालिस्तानी जैसे शब्दों से संबोधित करने लगे। That is when he actually lost his cool. Paschim Bengal police की तरफ से ये ट्वीट किया गया है, This comment is as much malicious and racial as it is communally inciting. It is a criminal act. We unequivocally condemn the unprovoked, unacceptable attack on an individual's religious identity and beliefs aimed to incite people to take to violence and break the law. आप बेसिकली इस तरह के शब्दों से का इस्तेमाल करके यहाँ पर भड़काऊ बातें करके यहाँ पर वायलेंस कराना चाह रहे हैं।
जो हमको दिखाई दे रहा है, और ये सब चीजें करके आप लोगों को भड़काकर लॉ ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं। Stern legal action is being initiated. अब ये देखिए, बीजेपी की तरफ से जो आरपी सिंह हैं, इनके राष्ट्रीय प्रवक्ता, वो आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए कितना झूठ बोला जा रहा है, ये लोग रिलीजियस एंगल का इस्तेमाल कर रहे हैं, कहीं पर भी क्लिप में आपको खालिस्तानी वर्ड नहीं दिखाई देगा। जरा ये क्लिप देखिए, इसमें आपको Suvendu Adhikari जो ये शख्स हैं, ये आपको खालिस्तानी वर्ड उतना बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं, उतनी वीडियो क्लिप आई है। Everything is not recorded, but yes, that is when he reacted to his comment.
I will take action on this.
इस पर mamatabanerjee ने भी ट्वीट करके लिखा, today the BJP's divisive politics has shamelessly overstepped constitutional boundaries. As per BJP, every person wearing a turban is a Khalistani. I vehemently condemn this audacious attempt to undermine the reputation of our Sikh brothers and sisters, revered for their sacrifices and unwavering determination to our nation. We stand firm in protecting Bengal's social harmony and will take stern lawful measures to prevent any attempts to disrupt it. अब IPS Jaspreet Singh के लिए काफ़ी जो इनकी पूरी फ्रेटर्निटी है उसकी तरफ से सपोर्ट आ रहा है। रिटायर्ड IPS ऑफिसर जावेद ने भी लिखा है, we have been sliding on the slope for some time now, stay strong Jaspreet Singh. ये कितना दुख देता है कि देखिए, इस ट्वीट को समझने की कोशिश कीजिएगा, डॉक्टर हुसैन की तरफ से है कि मुसलमानों को जिहादी कहकर लेबल कर दो, सिख को खालिस्तानी कह दो, क्रिश्चियन को राइस बैग कन्वर्ट कह दो, दलितों को कोटा वाले कह दो, फार्मर्स को आंदोलन जीवी कह दो, जो प्रोटेस्ट करते हैं उनको एंटी नेशनल यानी देशद्रोही कह दो, लिबरल्स और सेक्युलर्स को सोरोस का पपेट बता दो, और एंटी गवर्नमेंट जो भी कोई अपनी बात रखता है उसे पाकिस्तानी एजेंट कहना शुरू कर दो। ये लिस्ट इसी तरह से चलती जाती है। ये एक बहुत ही डेंजरस लेवल तक अब पहुंच गया है। जब आप किसी एक आइडियोलॉजी के खिलाफ हैं तो आप अगेंस्ट द नेशन हो जाते हैं, और जो फार राइट आइडियोलॉजी है ये पूरे तरह से हमारे देश को इस वक्त और देश के फैब्रिक को इस वक्त बर्बाद कर रही है।
एसजीपीसी प्रेसिडेंट हरजिंदर सिंह धामी ने भी इसकी निंदा की है। उन्होंने तस्वीर के साथ, जसप्रीत सिंह की तस्वीर के साथ ये ट्वीट किया, The intentional character assassination of a Sikh IPS officer S. Jaspreet Singh by the BJP leaders in West Bengal is highly condemnable. Leaders who have such thinking in the country should never forget that Sikhs have made the most sacrifices for the freedom and protection of the country. Sikhs do not need to get a certificate from anyone. Rather, they know how to perform services for the nation in accordance with their traditions and customs. It is a big question that such people in the country deliberately create an atmosphere of hatred, but the governments remain silent. Those who create such an atmosphere should be punished so that people who are honestly doing their duty in different areas do not have to be victims of such hate. कार्रवाई की उम्मीद शायद narendramodi से कर रहे हैं, हम जानते हैं होगी कि नहीं होगी।
BJP का आरोप है कि sandeshkhali में कई हिंदू औरतों को सेक्सुअली असॉल्ट किया जा रहा है, उनकी जमीन को छीन लिया जा रहा है और ये सब कुछ करने वाले mamatabanerjee की पार्टी tmc के लोग हैं, उसके नेता हैं। bjp की तरफ से आरोप है कि पश्चिम बंगाल में महिलाएं सबसे ज्यादा अनसेफ हैं और mamatabanerjee के राज में क्राइम अगेंस्ट वुमेन बढ़ गए हैं। आगे वो कहते हैं कि इनको 30% वोट चाहिए और इसीलिए ये हिंदू महिलाओं को असॉल्ट कर रहे हैं। हमने ऐसी एट्रोसिटीज के बारे में पाकिस्तान में सुना है और इसी तरह की चीज अब पश्चिम बंगाल में हो रही है और mamatabanerjee शांत हैं। यानी पश्चिम बंगाल की सीधी सीधी तुलना पाकिस्तान से कर दी bjp ने। वहीं mamatabanerjee उल्टा bjp के ऊपर ये पूरा विवाद खड़ा करने को लेकर अटैक कर रही हैं। mamatabanerjee का कहना है कि इस पूरे इंसिडेंट को होने दिया गया। बीरभूम में एक इवेंट के दौरान mamatabanerjee ने बात करते हुए कहा कि एक इंसिडेंट हुआ, उसे होने दिया गया। पहले वहां पर ईडी गई और उसके बाद ईडी का दोस्त bjp वहां पर गया और उसके बाद फिर कुछ मीडिया वाले वहां पर चले गए। उसके बाद इस पूरे इंसिडेंट को बढ़ा चढ़ाकर दिखा रहे हैं। They are trying to disrupt peace here and starting a fire. यहां पर ये आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं और यहां की शांति भंग करने की कोशिश कर रहे हैं। आरोप गंभीर हैं जिसके ऊपर कार्रवाई होनी बेहद जरूरी है। कार्रवाई mamatabanerjee को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और एकमात्र देश में महिला मुख्यमंत्री जिसका वो दम्भ भरती हैं उसके नाते करनी भी चाहिए। लेकिन वहीं एक पुलिस ऑफिसर जो वहां पर माहौल को शांत करने की कोशिश और पूरे एनवायरनमेंट को कंट्रोल करने की कोशिश में लगे हुए हैं, उनकी पगड़ी देखकर उन्हें खालिस्तानी बोलकर अपनी राजनीति चमकाना भी एकदम घिनौना है।
पिछले 10 साल में हम कह सकते हैं कि narendramodi की शायद ये एक सबसे बड़ी उपलब्धि है कि उन्होंने इतना जहर, इतनी नफरत इस समाज में घोल दी है कि आपको आए दिन आसपास सिर्फ लोग ज़ॉम्बी बने हुए दिखाई दे रहे हैं कि इतनी हिम्मत, इतना दुस्साहस इनमें होता है कि सामने एक ड्यूटी बाउंड आदमी को, एक ड्यूटी बाउंड IPS ऑफिसर को उनका काम करते हुए आपको उनसे परेशानी हो सकती है, आपको उनसे शिकायतें हो सकती हैं, लेकिन आप सीधा उनके रिलीजन पर अटैक करते हुए उनको खालिस्तानी जैसे शब्द बोलने का दुस्साहस रख सकें। और ये इतने समय से सिर्फ फल फूल रहा है क्योंकि जो ऊपर बैठा शख्स है उसकी जो ये पूरी मशीनरी है और उसकी जो पूरी फैक्ट्री और समर्थकों की पूरी एक चेन है, सेना है, वो लगातार ये कर रही है और उसको मना नहीं किया जा रहा, उसे और एनकरेज किया जा रहा है और वो ऐसा कुछ करके गलत कर रहे हैं ये भी मैसेज नहीं दिया जा रहा। तो आप सोचो देश कहां से कहां पहुंचा दिया गया है। इतनी घटिया और इतनी घिनौनी राजनीति करने के लिए ना इन लोगों को शर्म से चुल्लू भर पानी में डूब जाना चाहिए।